इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Serobid Rotacaps is used to treat and prevent asthma and chronic obstructive pulmonary disorder, यानी कि COPD, a lung disorder in which the flow of air to the lung is blocked. यह वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देने में मदद करता है, जिससे वो चौड़ा हो जाता है और सांस लेना आसान बनाता है। Serobid Rotacaps केवल सूंघने के लिए है, इसलिए कैप्सूल को निगले ना। पहली Dose पहले इस्तेमाल के दौरान होने वाले साइड इफ़ेक्ट की रोकथाम के लिए मेडिकल देखरेख में दी जाती है। बेहतर नतीजों के लिए इसे हर दिन एक ही समय लेने की सलाह दी जाती है। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर्देश मिले हों तब तक इस दवा को लें। यह पहले से शुरू हो चुकी सांस की समस्या या सीओपीडी अटैक की रोकथाम नहीं करता है, इसलिए आपातकालीन स्थिति के लिए हमेशा अपने साथ मेडिकल इन्हेलर रखें। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में ट्रेमर, इंसोम्निया, सिरदर्द और मुंह सूखना शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। आमतौर पर इलाज के दौरान शराब पीने से बचने की सलाह दी जाती है क्योंकि यह हार्ट रेट पर असर डाल सकती है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको हृदय की समस्या है या हाई ब्लड प्रेशर या डायबिटीज है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।